दबश्कार आप देख रहे हैं आपका अपना टालीवीज टीवी चैनल जापर मैं प्रियाब आंडे आप सभी का इपार्फर से स्वागत करती हूँ बात करने जा रही हैं कलस्टीवी के ती मोस्ट पॉपुलर शो परिनीथी के दुस दो सीरे परिनीथी की कहानी में पार्वती के जस्बाद उसके अंदर की फीलिंग्स जोकी परी की फीलिंग्स है उसके राजीब के लिए वो धीरे धीरे भाहराती नजर आ रही है हलां कि इस चीज के लिए अम्बिका देगी ने ना बहुत समझाया पारवती को लेकिन क्या है ना कि पारवती ना उनी जस्वातों को अपनी फिलिंग्स पर कावू नहीं रिपा रही है रोक रही है फुद को राजीब के अपनी करीब आने से और राजीब के करीब जाने से और ये सारी चीचे देख करना नीती की जलन बहुत ज़्यादा बढ़ रही है अगर कर लेक हूँ और परिए परे उसे प्यार और परी जो है उसे पारवती के अंदर नजर आ रही है और वो कही न कही जानता है कि यही उसकी परी है लेकिन वो पारवती बनने का नाटा क्यों कर रही है वस वो यह जानना चाहता है पता लगाना चाहता है इसलिए वो अब पारवती के करीब जाने की कोशिश कर रहा है अब इसे कड़े में आपको बता दे कि करीश चारे के बाद यहां पर नीती अपनी हरकते जो है मुझालू कर देगी पारवती के खिलाफ जिसकी वजह से नीती फच गाई ही और यह दोनों मिलकर मीती को अपनी जिंदगी से धके मारकर बाया निकाले लिए और इन सब में अंबिका देगी पारवती और राजीव का साथ यहां प्यूंकि राजीव बेकुसूर है यह बात साबित हो जाने वाली है और इसके बाद हो जाने वाला है संजू और राजीव और पार्वती का महामिलन और इस महामिलन के बाद बैंड बचने वाली है नीती दलजीत और उसकी मा गुर्वेंदर की और इस बैंड को बचता हुआ देखने के लिए मैं काफिस ज्यादा एक्साइटे हूँ क्योंकि फा